Hi friends, how are you? A very good morning to all of you. So today is 19th October. चलिए देखते हैं आज क्या था, ज़्यादा कुछ नहीं है। एक तो लेटेस्ट nia की फाइंडिंग्स आई हैं, वो इंपॉर्टेंट है कि जितने भी लेटेस्ट अटैक्स हो रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में, ये जो नए टेरर आउटफिट्स हैं ना, उनकी नई स्ट्रेटजी है ताकि वो डीरेल कर सके मेजर्स। आपको पता है जैसे गवर्नमेंट वहाँ पे मेजर्स ले रही है, पहले तो उन्होंने जम्मू कश्मीर को एक यूटी बनाया ताकि थोड़ी सी टेंशन ईज हो सके और वो डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में आ सके। फिर वो क्या कर रही है, वहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट्स कर रही हैं, एक्सटेंड करना चाह रही हैं कि डोमिसाइल स्टेटस, ताकि तरह तरह के लोग जो हिंदुस्तान से हमारे वहाँ पहुँचे, वहाँ रहें, तो वेरियस कैटेगरीज ऑफ पीपल को वो वहाँ बसाना चाह रहे हैं ताकि वहाँ के लोगों को, यहाँ के लोगों को वहाँ पे जॉब भी मिल सके, अदर बेनिफिट्स ले सके। तो उसको ये बेसिकली ना ये डीरेल कर रहे हैं उस मेजर्स को, ताकि जो नॉन, जो बाहर के लोग आए हुए हैं उनको मारेंगे तो उनमें एक डर पैदा होगा। तो ये बहुत ज़रूरी थी फाइंडिंग और बहुत ज़रूरी है हमारे पेपर के लिए, क्योंकि जब ये बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं या कोई हमारे एंटी टेरर फ्रंट्स हैं, जो ये इनकी फाइंडिंग्स आती हैं, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे पेपर के लिए लिखना। तो इनको आप बोल्ड लेटर्स में लिख सकते हैं कि nia की फाइंडिंग क्या आई थी इस चक्कर में। आपने अपनी जो, जो भी आपके थॉट्स हैं वो आप लिख सकते हैं, जो भी आपकी फाइंडिंग्स हैं वो लिख सकते हैं, जो आप डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़पेपर से। बट आपको जो ये nia की फाइंडिंग्स, अगर कुछ आर्मी की फाइंडिंग्स आएंगी, वो वहाँ के लोकल पुलिस की फाइंडिंग्स, पुलिस की इंटेलिजेंस की फाइंडिंग्स, वो आपको बोल्ड में लिखना होगा। वो आपको एक्चुअल बात बताएगी कि हाँ फैक्ट्स क्या है। ठीक है, आप अपना जो भी आउटलुक है वो लिख सकते हैं, बट ये फाइंडिंग्स लिखना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो इसको बोल्ड लेटर्स में लिख दीजिएगा कि nia की फाइंडिंग्स क्या आई है। उस पर एक पेज वन पे आपने देखा होगा केरला में बहुत ज़्यादा रेन्स हो रही हैं, तो उस वजह से ओवरफ्लो हो रही हैं रिवर्स। तो उसमें ना तीन रिवर्स के नाम थे, तो ऐसी रिवर्स को ना ये जैसे आपने देखा होगा इस बार भी प्रीलिम्स में पूछ लिया था कि इनमें से कौन कौन सी रिवर्स यहाँ पर से निकलती हैं या ईस्टर्न फ्लोइंग है, वेस्टर्न फ्लोइंग है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे उसमें नाम था पंबा का, मनीमला का, अचन कोविल का। तो याद रखिएगा pamba river जो है, जिनको पंपा रिवर भी कहा जाते हैं, ये third longest river in the state of Kerala after Periyar and Bharathapuzha. ये ओरिजिनेट कहाँ होती हैं? ओरिजिनेट होती हैं इन द वेस्टर्न घाट्स, और ये ज्वाइन किसको करती हैं? अरेबियन सी को। ये अरेबियन सी को थ्रू नंबर ऑफ कैनल्स, इनके कई ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटरीज बन जाती हैं, कुछ वेम्बनाड लेक में भी जाती हैं, कुछ अरेबियन सी में जाती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है कि अरेबियन सी में जा रही है, मतलब वेस्टर्न फ्लोइंग है, ईस्टर्न फ्लोइंग नहीं है। ठीक है, उनकी नॉर्दर्न बाउंड्री देखा जाए तो नॉर्दर्न है मनीमला और सदर्न है अचंकोविल, ये इंपॉर्टेंट था। और दूसरा इनको ना गंगा ऑफ केरला भी कहा जाता है, लेंथ की वजह से नहीं, ये मत कंफ्यूज होइएगा कि लेंथ की वजह से कहते हैं, इसकी प्योरिटी की वजह से। जो लोग लॉर्ड अयप्पा को मानते हैं ना, तो वो कहते हैं कि pamba river उतनी ही प्योर है जितनी रिवर गंगा, तो इसलिए गंगा ऑफ केरला भी कहा जाता है इसको।
एक एडिटोरियल पे ऐसा कुछ खास नहीं था, अगर पढ़ना चाहें इंटरेस्टिंग और नोट बनाने वाला कुछ नहीं था। वैसे अगर आपने इंटरेस्ट है इंटरनेशनल मैटर्स पे तो आप ए क्यू खान का आज आया हुआ है वो पढ़ सकते हैं, उनका सारा दे रखा है। या क्या यूएस ने होशियारी कर रखी थी, क्या पाकिस्तान ने होशियारी कर रखी थी, इंडिया को काउंटर करने के लिए भी कर रखा था इन लोगों ने, जो हेल्प करी थी पाकिस्तान को यूएस ने, आप पढ़ सकते हैं, उसके नोट्स मत बना रहे हैं, ठीक है। उसके बाद एक आपने देखा होगा कि long pending trade talks between India Israel to resume, उसमें इंपॉर्टेंट क्या था, जब रिज्यूम होंगी, जब हो जाएंगी तब देखेंगे, अभी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। बट उसमें ना कहीं ना कहीं ABRAHAM ACCORD दे रखा था, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस बार, तो वो ट्वेल्थ जनवरी के लेक्चर में आप सुन सकते हैं। एक पेज इलेवन पे था कि judiciary should not act as super legislature, centre ने कहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसमें TRIBUNAL REFORMS ACT का बहुत दे रखा था। तो देखिए जो मेन इशू है ना TRIBUNAL REFORMS ACT का, वो आप सेवनटीन अगस्त को सुन सकते हैं, उससे ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। उसमें एक पेज ट्वेल्व पे था मोरल डिपेक्ट्स, एक तो है Arahat Bhikkhu, ये आपने ना लूसेंट की जो बुक आती है ना जिसमें सारे सब्जेक्ट्स दे रखे होते हैं, उसमें भी आप पढ़ेंगे, अपनी हिस्ट्री में पढ़ेंगे, एंशिएंट हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा है, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आ जाता है कि, अ, एम्परर अशोक जो थे उनके कौन-कौन बच्चे गए थे, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक तो याद रखिएगा Arahat Bhikkhu, ये डिपिक्ट करता है महिंद्रा को, जो एम्परर अशोक के बेटे थे, जिसमें वो दिखाया गया कि वो मैसेज दे रहे हैं बुद्धा का टू किंग देव नाम पिया को, जो श्रीलंका के राजा हैं, ठीक है। एक है Theri Bhikkhuni, जिसमें संघमित्रा, वैसे हम लोग जब अपने उसमें पढ़-, इसमें संघमित्रा लिखा हुआ था, बट एक्चुअल में उनका नाम संघमित्रा था, जो हम अपने हिस्ट्री बुक्स में भी पढ़ते हैं। ये डॉटर थी एम्परर अशोका की, उसमें दिखाया गया कि वो सैम्पलिंग दे रही हैं, जहाँ पे जिस वृक्ष के नीचे, जिस ट्री के नीचे गौतम बुद्ध ने, अ, एनलाइटनमेंट हासिल की थी, उस वृक्ष का उन्होंने सैपलिंग भेंट करते हुए नजर आ रही हैं, ठीक है। ये दो, अ, वो थे, उससे ज़्यादा आज कुछ नहीं था। इंटरनेशनल पेज पे आपने देखा होगा, थोड़ा सा अगर आपको लगेगा नोट्स बनाने वाला तो लगेगा जो रशिया और नाटो के संबंध का चल रहा है, उसमें भी कुछ नोट्स बनाने वाला नहीं है, अभी फालतू में नोट्स बल्कि मत कीजिएगा, ठीक है। That's it for today. Thank you so much for listening and have a good day. Bye. Take care. God bless you all.